हेलो गाईज यह डिफ्रेंटिटिबल का मैं पार्ट टू लाई हूं डियू के सेमेस्टर वन के अकॉर्डिंग बी ए प्रोग्राम मैट्स में तो डेरिवेटिव जाप्टर में जिसे हमें एक ग्वेशन ट्राय कर रहे हैं कि चेक करना है हमें कि function differentiable है वी सही है नहीं है तो function differentiable तब ही होता है जब उसकी left hand derivative और right hand derivative बराबर होती है ठीक है जैसे कि हमने कि example यह है mod of x अब आपको पता है guys कि mod of x का क्या हिसाब है उसका एक graph अगर हम बनाएं graphically तो हम ऐसा एक graph बनता है so we all know that देखिए guys कि अगर minus x तब होती है value जब x less than 0 और x greater than equal to 0 तो x तो left hand derivative formula हमें मालूम है कि function उस particular point पर देखिए so function हम 0 पर check कर रहे हैं differentiability तो function 0 प्लस h और function की value 0 पर कितनी है upon में h तो left hand derivative निकालना चाहा है पहले हमने तो अब value पुट करोगे तो क्या हैगी h less than 0 है और function 0 प्लस h है तो minus h minus 0 upon में h तो यह आजाएगी आपकी value limit h tends to 0 negative आजाएगी और यह आपका minus h h minus 1 हो जाएगा चीक है similarly right hand derivative निकालेंगे तो यह हो गया आपका limit h tends to 0 plus f of 0 plus h minus f of 0 upon में h और यह value आपकी निकल के आजाएगी 1 सो आप rough work में देख सकते हूँ कि कैसे हमने करा भई f of 0 plus h पर value निकालने कले हमने इस स्प्लिट करा minus कब होगी value plus कब होगी और उस according निकाल दिया जिन बच्चों को नहीं हा रहा था तो यह function इससे पता चल गया not differentiable है और हम graphically भी समझ में आ रहा है भई corner बन रहा है edge बन रहा है तो अगर हम इस पर tangent row करेंगे तो tangent जो है वो 0 की जब pass आएगा तो parallel तो होने वाला नहीं है पर जबकि इसी case में यह देखो जब ही smooth बन रहा है f equal to x square पे तो यह हर point पे हर domain में every point पे यह differentiable होने वाल है क्योंकि इतना smooth structure है और tangent जो है वो जैसी pass आएगा वो एक success के parallel हो जाएगा so I hope the video must be helpful for you thank you so much